Hi guys, welcome back to my channel. मैं Mina Tripathi आज आप लोगों से न्यूज़पेपर का एक DIY शेयर करूंगी। तो न्यूज़पेपर से मैं दो DIY बनाऊंगी और एक रिक्वेस्टेड वीडियो है वो भी बनाऊंगी। तो सबसे पहले न्यूज़पेपर को मैं क्या करूंगी, इतना बड़ा ये न्यूज़पेपर जो है इसको ऐसे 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 मोड़ती जाऊंगी और राउंड शेप दे करके एक बड़ा सा स्टिक बनाऊंगी। और इस तरह से मैं पहले से बहुत सारा स्टिक बना करके रेडी रखी हुई हूँ। ये तो मैं बस आप लोगों को दिखाने के लिए स्टिक बना दे रही हूँ कि इस तरह से हम लोग स्टिक बनाएंगे और इसी स्टिक से हम लोग अपना DIY बनाएंगे। तो इस तरह से यहाँ हो गया और यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसके कॉर्नर पर फेविकॉल लगा दूँगी और फेविकॉल लगा करके इसको ऐसे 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 मैं मेल्ट कर दूँगी। तो ये मिक्स हो जाएगा, तो ये खुलेगा नहीं, स्टिक मजबूत होकर हम लोग का रहेगा। तो इतना सारा मैं स्टिक बना करके पहले से रेडी रखी हुई हूँ और इसी स्टिक से मैं आज पहले बनाऊंगी tissue paper holder dining table के लिए। इसको मैं राउंड शेप दूंगी, इसको राउंड शेप देते जाऊंगी और ये एकदम राउंड बन करके एक छोटा सा गोल मतलब राउंड शेप बन करके रेडी हो जाएगा। तो इस तरह से मैं फेविकॉल लगा करके इसको ऐसे ऐसे राउंड बनाऊंगी तो ये खुलेगा नहीं, फेविकॉल से चिपकता जाएगा, हार्ड हो जाएगा, मजबूत हो जाएगा और खुलने का भी डर नहीं रहेगा। तो इस तरह से ये शेप बन करके इसका आराम से बन जाएगा, मतलब इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आराम से बन जाता है और बहुत सुंदर दिखता है बनने के बाद और बहुत कम समय में बनता है। कोई भी एक बच्चा भी चाहेगा तो आराम से बना लेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन देखने में बहुत सुंदर लगेगा। इसको माइक्रोवेव पर अगर आप रखती हैं, उसमें अचार या कुछ भी मतलब अचार का जार हो या स्पून हो या मतलब कुछ भी उसमें रखेंगी तो सुंदर लगेगा। तो देखिए ये गोल बन करके मेरा रेडी हो गया। अगर आप डाइनिंग टेबल पर रखती हैं, tissue paper रखती हैं या उसमें फॉग चम्मच रखती हैं तो भी देखने में डाइनिंग टेबल पर भी सुंदर लगेगा, स्टडी टेबल पर भी सुंदर लगेगा। तो देखिए इतना सारा राउंड शेप मैं सिक्स बना करके रेडी की हुई हूँ। और ये एक जो मेरा न्यूज़पेपर का स्टिक है इसको तीन जगह से मैं मोड़ दी हूँ और ट्रायंगल करके इसको इसी राउंड शेप पे घुमाती जा रही हूँ ताकि ऊपर से अंदर वाला पार्ट गोल रहे और बाहर वाला ट्रायंगल हो जाए, तो एक अलग इसका लुक आएगा। तो देखिए मैं जितना ये गोल सिक्स बनाई थी इसको भी सिक्स मैं बना ली हूँ, ट्रायंगल को भी उसी के ऊपर मोड़ करके, और एक ऐसा कार्टून का मैं शेप कट करके रखी हुई हूँ तो इसी पे इसको चिपका दूँगी। तो ये चिपकाने में भी बहुत आसानी से चिपक जाता है। और मेरा ये हॉट ग्लू जो है ये मैं लोकल मार्केट से ली हूँ, अपने बगल के ही दुकान से। तो ये मुझे उस समय तीन सौ में पड़ा था, आज से तीन साल पहले मैं ली थी, लेकिन आज भी मेरा चल रहा है। तो ये बहुत काम का चीज़ है। इसमें एक बस ग्लू स्टिक लगाइए तीस रुपये का और अपना काम बन जाता है। तो इस तरह देखिए कितना अच्छे से चिपक रहा है। ये बहुत हार्ड होता है, चिपकने के बाद छोड़ता नहीं है, मजबूत होता है। फेविकॉल से भी आप चिपकाइएगा तो मजबूत होगा, लेकिन फेविकॉल में थोड़ा टाइम लेता है चिपकने में, और ये बहुत आसानी से चिपक जाता है। तो देखिए मैं दो चिपका ली हूँ, तीसरा मैं क्या करूँगी, दो को तो मैं बेड़िया चिपकाई हूँ और तीसरे को कॉर्नर का जो है इसका नुकीला पार्ट उसको मैं नीचे करके चिपकाऊँगी। तो थोड़ा सा अच्छा दिखेगा, एक मतलब दूसरा ही लुक इसका क्रिएट हो जाएगा। तो देखिए मैं इसको चिपका दी हूँ और सूखने के बाद ये बहुत हार्ड हो जाएगा। तो देखिए इस तरह का लुक आएगा। और इधर से हो गया, मैं अब इधर से जो बचा हुआ है उधर से भी मैं अच्छे से इसको भी चिपका लूँगी। तो चिपक करके मेरा रेडी हो जाएगा। ये बच्चों की स्टडी टेबल पर भी हम लोग रखते हैं, उसमें कलम रखेगा बच्चा सब, स्केल, इरेजर, मतलब कुछ भी पेन होल्डर के काम में भी आ जाएगा ये। तो देखिए ये बन करके रेडी हो गया है। अब इसको थोड़ा सा पेंट कर देते हैं। पेंट करने पे देखिए कितना सुंदर ये लग रहा है और कितना कम बजट में बन गया। देखिए इसमें tissue paper ढेर सारा रख दीजिए डाइनिंग टेबल पर, कितना सुंदर लगेगा। अचार के डिब्बा, नमक, ये सब कुछ रख दीजिए डाइनिंग टेबल पर तो भी सुंदर लगेगा। माइक्रोवेव पे रखिएगा तो भी सुंदर लगेगा। स्टडी टेबल पर रखिएगा तो भी सुंदर लगेगा। मतलब हर जगह के लिए ये परफेक्ट है और बनाने में मेहनत भी नहीं है, बहुत आसानी से बन गया, देखने में सुंदर लगेगा। जहाँ भी रहेगा वहाँ का रौनक बढ़ाएगा। तो देखिए मैं ये लंबा वाला स्टिक इतना सारा बना करके रेडी हुई हूँ और ये एक बड़ा राउंड सा और एक छोटा राउंड कट करके रखी हुई हूँ। तो इन तीनों चीज़ों से मैं बनाऊँगी एक प्लांटर, बहुत बड़ा प्लांटर बनाऊँगी। मतलब अगर मार्केट से हम उस प्लांटर के हम लोग अगर ख़रीदते हैं तो दो हज़ार, ढाई हज़ार का पड़ेगा, लेकिन बनाने में बहुत सिंपल तरीके से बनेगा और बहुत सुंदर आएगा और देखने वाले को पता भी नहीं चलेगा कि ये घर का बनाया हुआ है। तो ये राउंड शेप है, इसको मैं क्या करूँगी, कार्टून ये जो है मैं मोड़ करके पहले से रखी हुई थी, तो इससे थोड़ा सा इसका स्टिक बड़ा रखूँगी ताकि बाद में इस कार्टून पे मैं कुछ और भी मतलब अंदर से लगाऊँगी तो मजबूती दिखेगा। तो देखिए पहले इसको राउंड शेप में मोड़ लेते हैं। तो इसके लिए मैं ग्लू लगा ली हूँ और ऐसे करके मैं चिपका ली हूँ। तो ये अच्छे से चिपक करके बैठ गया। अब इसका किनारी जो है उसको भी मैं पहले चिपका दूँगी, तो इसके लिए भी मैं ग्लू लगा दी और इसको भी आराम से ऐसे दबा दूँगी तो ये भी चिपक जाएगा। तो देखिए ये चिपक कर रेडी हो गया। थोड़ा सा एक बड़ा जो इसका बेस बनाई हूँ, अब इसको भी मैं चिपका लेती हूँ ताकि रखने में इधर उधर गिरेगा नहीं। तो इसके लिए भी थोड़ा सा मैं इसमें गन लगा दी और ये ग्लू लगाने के बाद इसको रख दी तो ये चिपक करके रेडी हो गया। अब इस पर मैं स्टिक चिपकाऊंगी जो पेपर का बना के रखी हुई हूँ, तो इसको मैं फेविकॉल लगा के चिपका ले रही हूँ। आप चाहें तो पहले कार्टून पे ही फेविकॉल लगा के चिपका सकते हैं। ये एक और राउंड में कट करके रखी हुई थी, जो कार्टून है, कार्टून से जो बड़ा मैं न्यूज़पेपर रखी थी तो वहाँ से ये हिले डुले नहीं, इसलिए मैं इसको अंदर से लगा दूँगी तो ये वहाँ से फिक्स हो जाएगा, इसका गोलाई बना रहेगा, मजबूत भी रहेगा। और कोई फ्लावर उसमें हम लोग डालेंगे तो अंदर चला जाएगा तो दिखेगा नहीं बड़ा, क्योंकि प्लांटर बड़ा है। तो यहाँ लगा देंगे बीच में, तो उसके ऊपर जब भी कोई फ्लावर हम लोग रखेंगे तो फ्लावर दिखेगा, देखने में सुंदर लगेगा। अब रहा ऊपर का किनारी का, तो थोड़ा सा मैं ये स्टिक को राउंड शेप में मोड़ करके ये किनारी चिपका दी हूँ। तो देखिए किनारी कितना सुंदर लग रहा है।
तो इस तरह से हमारा बन करके तो रेडी हो गया। अब इसका मेक ओवर करना है, थोड़ा सा पेंट करेंगे, थोड़ा सा डिज़ाइन बनाएँगे। अब नीचे का जो पार्ट है, इसको भी थोड़ा मजबूती देना चाहिए। तो आप लोगों को तो पता ही है, जो भी मैं काम करती हूँ तो उसमें मजबूती देना मेरा पहला काम होता है, क्योंकि मजबूती नहीं तो सब बेकार हो जाता है। अब मेहनत लगा ही रहे हैं हम लोग तो थोड़ा मजबूत भी कर देना चाहिए। तो ऊपर का हो गया और नीचे का दोनों तरफ से हमारा मजबूत हो गया। अब मैं उस पर डिज़ाइन क्या बनाऊंगी, उसके लिए इस स्टिक को ऐसे राउंड शेप में मोड़ ली हूँ और थोड़ा सा लूज हो गया तो मैं इस पर गन थोड़ा सा ग्लू लगा दूंगी और लगा करके इसको राउंड शेप में मोड़ती जाऊंगी मोड़ती जाऊंगी। तो थोड़ा थोड़ा ग्लू लगाना है, इसमें ज़्यादा ग्लू लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि ये थोड़ा सा ही बहुत हार्ड होता है, ये ग्लू बहुत हार्ड होता है, ये तो फैब्रिक भी चिपक जाता है ग्लू से, तो ये तो भला कागज़ है तो क्यों नहीं चिपकेगा। तो इस तो इसको ऐसे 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 राउंड शेप में इधर से बना ली हूँ। अब इसके अपोजिट है तो इधर से मैं अपोजिट मोड़ूंगी, इसको अपोजिट राउंड शेप में मोड़ूंगी, ताकि एक सुंदर सा डिज़ाइन बन करके रेडी हो जाए। और ये जब ये सुंदर सा डिज़ाइन बनेगा, उसको हम लोग जब इस flower pot पे चिपकाएंगे तो बहुत सुंदर लगेगा। तो यहाँ भी मैं पहले ग्लू लगाऊंगी, अब इसको राउंड शेप दूंगी ताकि ये चिपक जाए, क्योंकि मोड़ लेने पे तो ये लूज हो चुका है। अब इसको चिपकाना बहुत आसान है। तो ऐसे ऐसे थोड़ा सा ग्लू लगाते जाएंगे और इसको चिपकाते जाएंगे, चिपका करके एक सुंदर सा डिज़ाइन क्रिएट हो जाएगा। तो इसको मैं बहुत बहुत सारा बना करके पहले से रखी हुई हूँ और एक आप लोगों को दिखा लेती हूँ कि ये कैसे बनेगा। तो देखिए इस तरह से हम लोगों का ये बन करके रेडी हो चुका है। तो मैं बहुत सारा ऐसे रखी हुई हूँ। अब इसको मैं पेंट कर देती हूँ, पेंट करूँगी और ये जब तक सूखेगा तब तक मैं इसको नीचे वाला जो और ऊपर वाला जो पार्ट खाली छोड़ी हूँ, इसको मैं गोल्डन कलर से पेंट कर लेती हूँ। तो थोड़ा सा इसका लुक अच्छा आएगा। तो नीचे का तो हो गया, ऊपर का भी मैं पेंट कर लेती हूँ। ऊपर का भी पेंट बहुत ज़रूरी है। ऊपर और नीचे दोनों हो गया, तब तक वो ड्राई होगा, सूखेगा, तब तक ये जो मैं डिज़ाइन बना करके रखी थी न्यूज़पेपर के स्टिक से, इसको भी मैं पेंट कर लेती हूँ, क्योंकि इसी से तो उसका रौनक बढ़ेगा, सुंदरता बढ़ेगा। तो इसको सबको मतलब इतना जितना मैं बनाई हूँ सबको पेंट करके ड्राई करने के लिए रख दी हूँ। अब ये ड्राई हो गया है तो मैं इसको अब अपने flower pot पे ग्लू से ऐसे ऐसे करके चिपका दूँगी, ताकि ये चिपक करके मतलब एक डिज़ाइन बन करके रेडी हो जाए हम लोगों के ये flower pot पे। और इस तरह से सभी जितने मतलब हों हैं सबको मैं चिपका दी हूँ। देखिए कितना सुंदर इसका लुक आया है, कोई कह नहीं सकता है कि ये रेडीमेड नहीं है, बाज़ार का ख़रीदा हुआ नहीं है। लग रहा है ना बिल्कुल बाज़ार से ख़रीदा हुआ।
तो इस तरह से तो flower pot हो गया। अब मैं एक ये रिक्वेस्टेड वीडियो है, मेरा हाथ जल गया था, इसके चलते मैं नहीं ये बना पा रही थी। कार्डबोर्ड का मैं सोफ़ा जो बनाई थी बनाई थी तो एक आदमी, एक मेरी जो फैंस हैं तो बोली कि भाई हमको कार्डबोर्ड का सोफ़ा बनाना है इसके लिए। तो मैं वहीं आज बनाने जा रही हूँ। तो बड़ा आपके पास अगर कार्टून हो तो उसका बनाइए। मैं तो सिर्फ़ डेमो आपको दिखा रही हूँ कि कैसे बनेगा। तो इधर का इधर को मैं कट कर ली हूँ और इधर का दोनों का पार्ट मैं रखी हुई हूँ। तो अब मैं क्या करूँगी, इसमें भी मजबूती के लिए यहाँ फेविकोल लगा दूँगी, इधर से फेविकोल लगा करके एक लेयर इस पर चिपका दूँगी, फिर इसके बाद फेविकोल लगाऊँगी, फिर इसको चिपका के तीन लेयर चिपका लेने से ये कार्टून मज़बूत हो जाएगा। तो इसमें मतलब सोफ़ा मज़बूत ही होना चाहिए। तो इस तरह से हम लोग का चारों तरफ़ से अगर फेविकोल लगा के तीन तीन लेयर चिपका लेंगी तो चारों तरफ़ से हम लोग का मज़बूत हो जाएगा। तो मजबूती होना चाहिए क्योंकि इसमें सामान भी रहेगा, बैठना भी है। तो और ये दोनों जो मैं खड़ा वाला पार्ट छोड़ी हूँ, इसको अभी बाद में मैं बताऊँगी क्या करना है। अब रह गया इसके अंदर का पार्ट तो उसको भी मज़बूत करना है क्योंकि सामान रखना है। तो इधर से फेविकोल लगा के इसको भी चिपका लेना है ताकि ये भी मज़बूत हो जाए। तो हम लोगों का चारों तरफ़ से जब मज़बूत हो जाएगा तो बीच का ये पार्ट जो है, मैं बीच में भी इसको भी लगाने, बीच में जब खंड बनाना है तो ऊपर का सीटिंग एरिया मज़बूत हो, इसके लिए ये बीच वाला पार्ट को भी तीन लेयर चिपकाएँगे कार्टून का ही। तो इसको तीन गो बराबर कार्टून काट लीजिए तीन ठो और उसी के हिसाब से कट करके इसको फेविकॉल से अच्छे से चिपका लीजिए ताकि ये भी मज़बूत हो जाए और तब बीच में लगाइएगा तो ये ज़्यादा मज़बूत रहेगा और ऊपर से बैठने पर भी हिलेगा डुलेगा नहीं मतलब मज़बूत रहेगा। तो इस तरह से वो तो हो गया। अब ये कॉर्नर का जो बाजू है, सोफे का बाजू मैं बना रही हूँ तो ये न्यूज़पेपर को मैं क्या की हूँ, अंदर से लगा दी हूँ और इसको मोड़ करके राउंड शेप में ऐसे करके सिलाई लगा रही हूँ। अब आप बनाइएगा तो आपको तो मोटा बनाना है। तो आप ऊन हो या बोरी सिलने वाला जो धागा आता है और बोरी सिलने वाला जो सुआ आता है मतलब ये लोहे का, उससे सिलिएगा तो अच्छे से आपका सिला भी जाएगा और मज़बूत भी होगा। तो मैंने तो अपना जो बनाया था, उसको बोरी सिलने वाला सुआ से ही, सुई से ही सिलाई की हुई हूँ। और यहाँ मैं डेमो के लिए है तो पतला है तो मैं सुई धागे से सिल करके आपको दिखा दे रही हूँ। तो इस तरह से आप राउंड शेप बना लीजिएगा पेपर को अंदर डाल करके और सिलाई करके। अब ये सिलाई जो हो गया तो मैं कट करके निकाल ली हूँ। तो इसी तरह से इधर का पार्ट भी मैं बनाऊँगी। तो इसको न्यूज़पेपर को सबको एक साथ फोल्ड करके एक राउंड शेप दे देना है और इसी में लपेट करके तब इसमें करके ऐसे सिलाई लगा देना है ताकि दोनों सोफे का बाजू अच्छे से बन करके रेडी हो जाए। तो देखिए ऐसे ऐसे मोड़ देंगे और इसको भी सिलाई लगा लेंगे ताकि दोनों तरफ़ का बाजू अच्छे से बन करके रेडी हो जाए और देखने में सुंदर लगे। तो इस तरह से देखिए बाजू जो ये मोटा हो गया और ये पतला हो गया। प्रोसेस सेम है, जैसे वो बना है वैसे ही ये भी बना है। तो ये छोटा है तो अच्छा नहीं दिख रहा है अभी, इस पर कपड़ा लगाइएगा तो अच्छा दिखेगा। और अंदर का पार्ट है तो अंदर का पार्ट भी मज़बूत होना चाहिए और बाहर वाला जो ऊपर का ये बैठने का हो तो बैठने वाला भी तो उसका जितना मतलब मैं तो यहाँ से कट लगाई हूँ क्योंकि इसी अनुसार मैं बना रही हूँ। आपका सिटिंग एरिया कार्टून का जितना बड़ा होगा उतना ही बनाना होगा तो उससे नाप करके आप कट कर लीजिएगा और उसमें भी ये तीन लेयर चिपका लीजिएगा ताकि मज़बूत हो जाए, वो कार्टून मज़बूत रहे तो बैठने में मज़बूत रहेगा। तो इस तरह से देखिए ये तीन लेयर है और तीन लेयर के बाद मैं न्यूज़पेपर को भी फेविकॉल से चिपकाई हूँ। तो आप भी उसी तरह तीन लेयर चिपका लीजिए, उसके बाद न्यूज़पेपर से फेविकॉल से चिपका लीजिए तो हार्ड हो जाएगा। और उसके ऊपर क्या करिएगा, फेविकॉल लगा करके एक पतला स्पंज आता है इतना मोटा, जो कोई कहीं भी सोफे के दुकान पे आपको मिल जाएगा तो वहाँ से ले करके उसके सीटिंग एरिया पे चिपका करके और कपड़े से ढक दीजिएगा, सिलाई कर दीजिएगा, वहीं सुआ जो मैं बताई थी और उसी तरह धागे से ऐसे ऐसे टक कर दीजिएगा। देखिए मैं यहाँ टक कर दी हूँ अपने धागे से तो आगे से डिजाइनर लुक आ रहा है और ये स्पंज दब दब गया है ना आगे से तो देखने में सुंदर लग रहा है। तो आप भी वैसे ही कीजिएगा इस सीटिंग एरिया पर पहले तीन लेयर कार्टून चिपका करके उसके ऊपर स्पंज चिपका के कपड़े से ढक करके सिलाई लगा दीजिएगा तो आपका भी उसी तरह दिखेगा। और नीचे का भी स्पंज मैं फेविकॉल से चिपका ली हूँ, उसके बाद ये कपड़े को टक कर दी हूँ तो देखने में ऐसे दिख रहा है तो देखने में सुंदर लगेगा। तो इस टाइप से ये हो गया। अब रहा कपड़ा कैसे लगाना है तो यहाँ पीछे यहाँ से आप नापी लगाइएगा, मैं यहाँ से नापी लगाई हूँ और यहाँ से नापते जाना है, नापते जाना है, जैसे यहाँ से स्टार्ट किए तो नापते जाना है, नापते जाना है और ले के पीछे जब वहाँ पूरा हो रहा है तो यहाँ से कट करके सिलाई लगा देनी है तो ये हो जाएगा। और बाजू को क्या करना है, मोड़ के सिल करके और अंदर कर देना है तो बाजू का भी सिलाई हो जाएगा इस तरह से और ये पूरा सोफे का लुक हो जाएगा। तो इस तरह से आप भी बनाइएगा सोफे। अगर कहीं भी कंफ्यूजन होगा तो कमेंट करके हमसे पूछ लीजिएगा, मैं आपको जहाँ तक हो पाएगा हेल्प करूँगी। तब तक के लिए ओके बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा। ऐसे आप डोरी आप भी लगा लीजिएगा।